हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज फिर मैं आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छी recipe लेके आई हूँ और वीडियो देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज हम एक डिज़र्ट बनाने वाले हैं। तो हाँ जी फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं फालूदा। और गर्मियों का सीज़न है तो किसको ठंडा ठंडा फालूदा अच्छा नहीं लगता है और बच्चों का तो सबसे फेवरेट होता है। तो बहुत ही आसान और इजी recipe है फालूदा बनाने की। ये ठंडी टेस्टी डिश बहुत ही आसानी से तैयार हो जाती है और सिर्फ कुछ चीज़ों से और कुछ ही मिनटों में हम ये फालूदा बना सकते हैं। तो आप चाहें तो इस तरीके से बाज़ार में जो रेडीमेड पैकेट आता है आप वो यूज़ कर सकते हैं या सारी चीज़ें अलग से ले सकते हैं। बाज़ार से जो पैकेट मिलता है हमें उसके अंदर ये सारी चीज़ें मिक्स मिलती हैं। तो इसके लिए हमें जो चाहिए होती हैं वो होते हैं ये सब्जा के बीज, सेवइयाँ और चीनी और थोड़ा सा किसी भी फ्लेवर का एसेंस और कलर। और बाज़ार में हमें जो पैकेट मिलता है इसमें ये सारी चीज़ें मिक्स होती है। तो यहाँ देखिए इस पैकेट में सारी चीज़ें मिक्स है। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है और मैं ये जो बाज़ार से मैंने पैकेट लिया था ये सारी का सारा मिक्सचर मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, हमें इसके साथ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसको हमें खीर की तरह बॉईल करना है और तब तक पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा नहीं हो जाता। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको इसमें ये जो काले काले नज़र आ रहे हैं ये सारे के सारे सब्ज़ा के बीज होते हैं और ये बहुत ही अच्छे और टेस्टी लगते हैं खाने में। ये फूल कर थोड़े से मोटे हो जाते हैं और इनका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा सा हल्का क्रंची टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स देखिए ये मेरे दूध में उबाल आ चुका है। तो अब मैं इसको थोड़ी देर सिम गैस पे पकाऊंगी ताकि ये गाढ़ा हो जाए, क्योंकि हमारा जो फालूदा होता है वो हल्का सा गाढ़ा होता है। तो अब मैं इसको सिम करके धीरे-धीरे खीर की जैसे पका लूँगी और हमें इसको ज़्यादा देर नहीं पकाना, तकरीबन 15 से 20 मिनट मैं इसको पकाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट पकाने के बाद ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो यहाँ पर मैं इसमें अब एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट ऐड करूँगी। यहाँ पर आप चाहें तो साथ में इलायची भी ऐड कर सकते हैं, उससे थोड़ा सा और अच्छा फ्लेवर हो जाता है। लेकिन यहाँ जो ये मैंने पैकेट लिया है ये बटर स्कॉच फ्लेवर है, तो मैंने इसमें इलायची ऐड नहीं की है, सिर्फ यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स ऐड की है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा फालूदा जो है बनकर रेडी है। अब हम इसको 2 से 3 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मेरा जो फालूदा है वो काफ़ी ठंडा हो चुका है। 2 से 3 घंटे के बाद देखिए ये कितना गाढ़ा और टेस्टी नज़र आ रहा है। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो सर्विंग के लिए इसका एक और बहुत ही अच्छा मेथड है जो कि इसके टेस्ट को बढ़ाता है। सबसे पहले आपके घर में अगर रोज़ फ्लेवर शरबत है कोई भी या रूह अफ़ज़ा है, आप हल्का सा उसको ग्लास में स्प्रेड कर लीजिए, क्योंकि वो इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट ऐड करता है रोज़ का। तो ये मैंने थोड़ी सी रूह अफ़ज़ा डाल ली है। अब मैं इसमें अपना फालूदा थोड़ा सा डालूंगी, तकरीबन 3 से 4 चम्मच हम डालेंगे। उसके बाद अगर आपके घर में कुल्फ़ी है तो आप वो डाल दीजिए, नहीं तो मार्केट वाली जो कुल्फ़ी है उसके कुछ पीसेस इसमें हम डाल देंगे।
और इसके बाद दोबारा से हम इसके ऊपर एक और लेयर फलूदे की लगाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसके ऊपर एक और लेयर फलूदे की लगा देती हूँ और उसके बाद दोबारा से हम इसमें थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो फ्रेंड्स इसमें साथ के साथ और भी सब्जा के बीज ऐड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा क्रंची टेस्ट देते हैं। उसके लिए पहले सब्जा के बीज को थोड़ी देर पानी में भिगो के रख दीजिए और उसके बाद उनको हल्का सा सोक करके इसके अंदर डाल दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो फालूदा है टेस्टी टेस्टी ठंडा फालूदा रेडी है और इसमें इतने सारे फ्लेवर हैं। इसमें कुल्फ़ी का फ्लेवर है, इसमें बटर स्कॉच का फ्लेवर है और इसमें साथ में जो हमने रूह अफ़ज़ा ऐड की है उसके साथ रोज़ का फ्लेवर है।
तो।
बस अब जब भी आपका मन हो ठंडा फालूदा खाने का तो बस झटपट से इसे घर पर ही बनाएं। और अगर आपको बाहर से ये रेडीमेड पैकेट नहीं मिलता है तो सिर्फ आप बाज़ार से सेवइयाँ, कलर और उसके साथ ही किसी भी फ्लेवर का एसेंस लेके आइए और साथ में थोड़ी सी सब्जा के बीज लेके आइए और उन सबको आपस में क्वांटिटी के अनुसार मिक्स कर कर फटाफट बना लीजिए। और मेरी वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe. और मैं आपसे फिर दोबारा मिलती हूँ नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।